Hi guys welcome to BE BANKER स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूँ प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूँ आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है आज की क्लास, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। आज पढ़ने वाले हैं बेसिक्स इंग्लिश की सीरीज में दिस और दैट के प्रयोग तथा अंतर। जी हाँ, क्या पढ़ने वाले हैं? दिस और दैट के प्रयोग तथा अंतर जानेंगे। कहाँ इस्तेमाल करते हैं, कहाँ नहीं इस्तेमाल करते हैं, मतलब क्या होता है, कैसे इस्तेमाल करते हैं, सारी चीजों को आज करेंगे अनलॉक। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए। साथ ही साथ ये वाली क्लास, इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। तो सबसे पहले, जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, किसी भी शब्द को इस्तेमाल करने से पहले जरूरी होता है जानना उसका मतलब। तो चलिए पहले दिस का मतलब जानेंगे, दैट का मतलब जानेंगे, कैसे दोनों अलग है ये जानेंगे, और फिर एक एक करके दोनों पे एग्जाम्पल्स जान के कर लेंगे हम ये पता कि कब कहाँ कैसे दिस और दैट को इस्तेमाल करते हैं। तो दिस का मतलब होता है यह या इस। क्या मतलब होता है दिस का? यह या इस। दैट का मतलब क्या होता है? वह, वो या की। क्या मतलब होता है? वह, वो या की। तो अब जान लीजिए कि दैट का मतलब जो है कभी-कभी सामने के फैक्ट को दिखाने के लिए किया जाता है। किसके लिए दिया किया जाता है? दैट का मतलब कई बार सामने, प्रत्यक्ष रूप से सामने में जो फैक्ट है उसको दिखाने के लिए करते हैं। और दिस का इस्तेमाल जो है मेल, फीमेल और न्यूटर जेंडर के लिए होता है, यानी कि पुरुष, महिला और न्यूटर जेंडर के साथ प्रयोग किया जाता है। अब न्यूटर जेंडर का मतलब क्या होता है? ऐसी वस्तु जिसका पुल्लिंग या स्त्रीलिंग बताया ना जा सके, यानी कि चेयर, बुक, पेन। अब इसका स्त्रीलिंग या पुल्लिंग आप बता सकते हैं क्या? नहीं बता सकते। तो ऐसी चीजों के साथ, ऐसी चीजों को न्यूटर जेंडर कहते हैं और ऐसी चीजों के साथ दिस का प्रयोग आप आराम से कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए जान लेते हैं दिस पर आधारित वाक्य। व्हाट इज दिस? यह क्या है? व्हाट इज दिस? यह क्या है? What is this? Who is this? यह कौन है? हु इज दिस? यह कौन है? Who is this? This is my car. यह मेरी कार है। This is my car. यह मेरी कार है। This is my car. This is my friend Rahul. यह मेरा दोस्त राहुल है। This is my friend Rahul. यह मेरा दोस्त राहुल है। This is my friend Rahul.
I don't like this, मुझे यह पसंद नहीं है। I don't like this, मुझे यह पसंद नहीं है। I don't like this. Move this aside, इसे एक तरफ ले जाएं या इसे एक तरफ कर लें। Move this aside. Is this your bike? क्या ये आपकी बाइक है? Is this your bike? क्या यह आपकी बाइक है? Is this your bike? This is my book, यह मेरी किताब है। This is my book, यह मेरी किताब है। This is my book. This bird can fly, यह पक्षी उड़ सकता है। This bird can fly, यह पक्षी उड़ सकता है। This bird can fly. This apple is sweet, यह सेब मीठा है। This apple is sweet, यह सेब मीठा है। This apple is sweet. What does this mean, इसका क्या मतलब है? What does this mean, इसका क्या मतलब है? What does this mean? Why did this happen, ऐसा क्यों हुआ? Why did this happen, ऐसा क्यों हुआ? Why did this happen? Do you need this book, क्या आपको इस पुस्तक की आवश्यकता है? Do you need this book, क्या आपको इस पुस्तक की आवश्यकता है? Do you need this book? Don't tell this to anyone, यह किसी को मत बताना। Don't tell this to anyone, यह किसी को मत बताना। Don't tell this to anyone. Clear है? अब जानते हैं दैट पर आधारित वाक्य। I am glad to know that, मुझे यह जानकर खुशी हुई। I am glad to know that, मुझे यह जानकर खुशी हुई। I am glad to know that. Look at that building, उस इमारत को देखो। Look at that building, उस इमारत को देखो। Look at that building. That's good, isn't it? ये अच्छा है ना? ये अच्छा है, है ना? That's good, isn't it? That's why I was late, इसलिए मुझे देर हो गई। That's why I was late, इसलिए मुझे देर हो गई। That's why I was late. I have heard that news, मैंने वह खबर सुनी है। I have heard that news, मैंने वह खबर सुनी है। I have heard that news. That's not the problem, यह समस्या नहीं है। That's not the problem, यह समस्या नहीं है। That's not the problem. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे।
After that he went home. इसके बाद वह घर चला गया। After that he went home. इसके बाद वह घर चला गया। That's quite meaningless. ये काफी अर्थहीन है। That's quite meaningless. ये काफी अर्थहीन है। That's quite meaningless. Give that book back to me. वह किताब मुझे वापस दे दो। Give that book back to me. वह किताब मुझे वापस दे दो। Give that book back to me. I heard that she had come here. मैंने सुना कि वह यहाँ आई थी। I have I heard that she had come here. मैंने सुना कि वह यहाँ आई थी। I heard that she had come here. My friend told me that story. मेरे दोस्त ने मुझे वह कहानी सुनाई। My friend told me that story. मेरे फ्रेंड ने या मेरे दोस्त ने मुझे वह कहानी सुनाई। How do you know that? तुम्हें कैसे पता? How do you know that? तुम्हें कैसे पता? How do you know that? बढ़ते हैं आगे। All's well that ends well. All is well that ends well, यानी कि अंत भला तो सब भला। All is well that ends well, अंत भला तो सब भला। क्लियर? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और इसके साथ ही आप सबके लिए है गुड न्यूज, बहुत जल्दी लॉन्च करने जा रही हूँ तीन तीन किताबें बैक टू बैक। एक होने वाली है हेल्पिंग वर्ब्स के ऊपर बेस्ड, यानी कि सहायक क्रिया के ऊपर, एक होने वाली है डीएलएस यानी कि डेली लाइफ sentences के ऊपर बेस्ड, एक होने वाली है डीएलडब्ल्यू यानी कि डेली लाइफ वर्ड्स के ऊपर बेस्ड। तीनों ही किताबें आपकी अंग्रेजी बोलने की जो जर्नी है उसमें माइलस्टोन साबित होने वाली है। तो बिल्कुल तीनों में से आपकी फेवरेट कौन सी होने वाली है ये कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक नहीं देखी है हमारी फ्री स्पोकन इंग्लिश की कोर्स जिसका नाम है साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोलें, तो आप काफ़ी कुछ मिस कर रहे हैं। इसको आप कैसे देख सकते हैं? इस नंबर पर करके व्हाट्सएप मैसेज आपको लिखना है कि मुझे साढ़े छः घंटे वाली कोर्स चाहिए, तो ये कोर्स के साथ साथ आपको इसकी सैम्पल ई बुक भी भेज दी जाएगी। इस कोर्स में आपको मिल जाती है 60 प्लस वीडियो लेक्चर्स जो कि अपने आप में सफिशिएंट है आपको अंग्रेजी सिखाने के लिए। इसमें आपको मिलता है होमवर्क भी, तो आपको करना क्या है, आपको होमवर्क भी करना है और आपको इसकी practice भी करनी है। क्लियर? या तो आप लिख के भेजें कि मुझे साढ़े छः घंटे वाली कोर्स चाहिए, या तो आप इसी स्क्रीन की फोटो क्लिक करके भी भेज सकते हैं। क्लियर?
चलिए बढ़ते हैं आगे। ये है premium WhatsApp spoken English course, यानी कि व्हाट्सएप पे आपको सिखाई जाती है प्रीमियम Spoken English. अब भाई प्रीमियम Spoken English की क्लासेस मिल रही है, वो भी व्हाट्सएप के सहूलियत पे, और क्या चाहिए। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए और पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और इसके साथ ही इससे रिलेटेड जो भी क्वेरीज आपके दिल दिमाग में आती है कि भाई क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, क्या आपको मिलेगा जानने के लिए, कितने दिनों में आप सीख जाएंगे, ये सारी डिटेल्स आप पता कर सकते हैं इस नंबर पर व्हाट्सएप करके। क्लियर? इसके साथ ही ये है बेसिक English ग्रामर कोर्स, यानी कि ये वही ग्रामर वाली कोर्स है जिसमें बेसिक से चीज़ें सिखाई जाती हैं, यानी कि ज़ीरो से चीज़ें सिखाई जाती हैं। तो डेफिनेटली इसकी इंक्वायरी भी आपको कैसे करनी है, इंक्वायरी करनी है इस नंबर पर मैसेज करके कि ये बेसिक English ग्रामर के बारे में या तो आप लिख के भेजिए कि बेसिक English ग्रामर कोर्स की डिटेल्स चाहिए, या तो आप इसी स्क्रीन की फोटो क्लिक करके भेज दीजिए। अब भाई बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अभी आसान है क्योंकि बी बैंकर लेकर के आया है basic English grammar for kids, जिसमें छोटे बच्चों को खेल खेल में ग्रामर सिखा दिया जाता है, जिससे उनको सीखने में मजा आता है और वो आराम से सीख करके उनके कॉन्सेप्ट्स हो जाते हैं क्रिस्टल क्लियर। बिल्कुल, तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और आप किसी भी स्कूल में पढ़ते हो, किसी भी क्लास में पढ़ते हो, किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, अंग्रेजी के पेपर में राइटिंग सेक्शन और ग्रामर से सामना तो ज़रूर होता होगा। और अगर आपको भी लगता है कि इनमें मार्क्स मिलना मुश्किल है तो बिल्कुल आपकी ये गलती है। आप कर सकते हैं इस कोर्स को और आपको फिर पता चलेगा कि मार्क्स स्कोर करना राइटिंग सेक्शन में और ग्रामर में इतना भी मुश्किल नहीं जितना कि आप सोचते हैं। इस कोर्स में आपको कराया जाता है आपकी राइटिंग सीरीज, जिसमें आपको मिल जाती है essay writing, debate writing, letter writing, notice writing, report making and what not. ये सारी की सारी चीजें इसमें आपको मिल जाती हैं। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। या तो आप मैसेज करेंगे लिख करके कोर्स का नाम, या तो आप इसी स्क्रीन की फोटो लेके भेज देंगे। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो किसी भी ऐसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। चाहे वो आपकी आरसी यानी कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, चाहे वो आपकी वोकैबुलरी यानी कि वर्ड्स, चाहे वो आपके ग्रामर बेसिक से लेकर के एडवांस तक, और चाहे हो आपके क्वेश्चंस, चाहे बेसिक वाले एडवांस वाले दोनों। तो ये सारी चीज़ें इसमें आपको ज़ीरो से सिखाई जाती है, ज़ीरो से कराई जाती हैं। और क्वेश्चंस आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, इसमें आपको क्वेश्चंस जो है ढेर सारी practice कराई जाती है। तो भाई और क्या चाहिए? और इसको करने के बाद भी नंबर नहीं आए, भाई ऐसा होना तो मुश्किल है बिल्कुल। तो इसकी इंक्वायरी भी आप किस नंबर पर कर सकते हैं, इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके कर सकते हैं। या तो आप कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी करें, या तो आप कोर्स की फोटो क्लिक करके इंक्वायरी करें, तो आपको डिटेल्स जो है वो भेज दी जाएंगी। जानकारी मिलने में फिर भी 12 से 48 घंटों का वक्त जो है वो लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें। और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर से जरूर मिलेगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.